Bollywood की दुनिया ऐसी है जहां कोई भी फिल्म जो है बिना रोमांस के नहीं बनती। बहुत ज़्यादातर फिल्मों में जो है मेन सब्जेक्ट जो होता है वो रोमांस होता है, हीरो हीरोइन का प्यार होता है। लेकिन आपको बताएं कि Bollywood में पर्दे के पीछे भी कई ऐसी कहानियां हैं, कई ऐसी यादगार प्रेम कहानियां हैं जिसके बारे में जो है सालों तक चर्चा होती रही। ऐसी ही कहानी जो है Waheeda Rehman और Guru Dutt की भी है। Guru Dutt वो दिग्गज फिल्मकार जो कि समय से बहुत आगे चलते थे और अपने दौर में उन्होंने एक से बढ़कर एक फिल्में बनाई। तो वहीं Waheeda Rehman ऐसी एक्ट्रेस जो बहुत ही खूबसूरत थी, बहुत ही उम्दा एक्टिंग करती थी और डांस में माहिर थी। 50 और 60 के दशक में जो है Waheeda Rehman जो है Bollywood में छाई हुई थी। तो वहीं Guru Dutt जो है एक फिल्मकार के तौर पर उन्होंने बहुत लंबी लकीर खींची थी। आपको बताएं कि फिल्म सीआईडी के लिए जो है Guru Dutt एक नया चेहरा तलाश रहे थे और इसके लिए जो है एक बार जब वो साउथ गए तो वहाँ उनकी नज़र जो है खूबसूरत Waheeda Rehman पर पड़ी। उनको लगा कि इस एक्ट्रेस को जो है हिंदी फिल्मों में होना चाहिए और उसके बाद उन्होंने Waheeda Rehman को स्क्रीन टेस्ट के लिए बुलाया मुंबई। Waheeda Rehman पहुंची और पहले ही उनको सेलेक्ट कर लिया गया। तो फिल्म में जो है सीआईडी में वो नज़र आई, लेकिन थोड़ी वो उनका जो रोल था वो नेगेटिव रोल था। धीरे-धीरे जो है Guru Dutt की फिल्मों में वो लीड हीरोइन के तौर पर काम करने लगी और धीरे-धीरे इन दोनों के बीच कहा जाता है कि प्यार वाला रिश्ता पनपने लगा। आपको बताएं कि उसी दौरान Guru Dutt की शादी भी हो रखी थी। उन्होंने गीता दत्त नाम की सिंगर से शादी की थी। उनके 3 बच्चे भी थे। एक तरफ Guru Dutt का अपना घर परिवार था तो दूसरी तरफ Waheeda Rehman जो है उनकी फिल्मों की प्रेरणा बनी हुई थी। उनके बिना जो है वो अपनी फिल्में बनाने के बारे में सोच भी नहीं पाते थे। उनकी ज़्यादातर फिल्मों में जो है लीड एक्ट्रेस का रोल जो है Waheeda Rehman ने किया, चाहे वो कागज़ के फूल हो, चाहे वो प्यासा फिल्म हो, चाहे वो उनकी फिल्म चौदहवीं का चांद हो, हर फिल्म में जो है Waheeda Rehman ही होती थी। और Waheeda Rehman और Guru Dutt के रिश्ते जो है कहा जाता है बहुत लंबे समय तक रहे। अब दुनिया के सामने जो है कभी वहीदा ने इस बात का इकरार नहीं किया कि वो Guru Dutt को प्यार करती थी, लेकिन उन्होंने हमेशा Guru Dutt का सम्मान किया, Guru Dutt को अपना बहुत करीबी माना। वहीं Guru Dutt ने भी कहा जाता है कि वो जो है Waheeda Rehman से शादी करना चाहते थे और Waheeda Rehman भी उनसे प्यार करती थी और इस तरह दोनों के बीच दोस्ती थी, इस तरह दोनों के बीच नज़दीकी थी कि दोनों के मेकअप रूम जो है हमेशा साथ होते थे। Waheeda Rehman जो है बाहर की फिल्में जब करती थी तब भी वो जो है Guru Dutt का ही मेकअप रूम जो है Guru Dutt फिल्म्स का मेकअप रूम का इस्तेमाल करती थी। बहुत ज़्यादा नज़दीकी थी। अक्सर जो है वो उनके परिवार के बीच भी उनका आना जाना था। लेकिन धीरे-धीरे जो है Guru Dutt की वाइफ गीता दत्त जो है उन दोनों की नज़दीकी से नाराज़ होने लगी। एक समय तो ऐसा भी आया कि वो बच्चों को लेकर जो है अलग हो गई। तो वहीं Guru Dutt भी जो है उनको लगा कि, अ, Waheeda Rehman की वजह से उनका परिवार टूट रहा है, तो धीरे-धीरे उन्होंने Waheeda Rehman से दूरी बनाना शुरू किया। आपको पता है कि उस दौर में ये खबरें तक आई थी कि Waheeda Rehman और Guru Dutt ने गुपचुप शादी कर ली और इसी वजह से उनकी पत्नी ने जो है घर छोड़ दिया था।
उनकी पत्नी लंबे समय तक जो है दोनों अलग रहे और ऐसे में परिवार की कमी जो है Guru Dutt को खल रही थी। दूसरी तरफ Waheeda Rehman से भी वो दूर हो गए थे। बीच में एक बार ये खबर भी आई थी कि Waheeda Rehman जो है जब Bollywood में बहुत ज़्यादा उनका नाम होने लगा और जब वो Guru Dutt की फिल्मों में उस हिसाब से नहीं काम करना कर रही थी जिस तरह वो चाहते थे, तो Guru Dutt ने जो है उनके मेकअप रूम को इस्तेमाल करने पर भी बैन लगा दिया था। ये इस बात का जो खुलासा है अबरार अलवी ने अपनी किताब में किया था कि Guru Dutt जब Waheeda Rehman उनकी फिल्मों के अलावा दूसरी फिल्मों के के लिए मेकअप करने जब उनके मेकअप रूम में आती थी तो उन्होंने उन पर रोक लगा दी थी और इस बात से जो है Waheeda Rehman को दुख पहुंचा था। और इस घटना के बाद जो है Guru Dutt और Waheeda Rehman के ब्रेकअप की बातें सामने आने लगी थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। कुछ दिनों बाद ही दोनों के बीच कहा जाता है पैचअप हो गया था, लेकिन अपना घर टूट रहा था एक तरफ, दूसरी तरफ उनके तीन बच्चे थे, बीवी जो है बच्चों से उनको मिलने नहीं देती थी। दूसरी तरफ Waheeda Rehman को भी Guru Dutt के साथ कोई ऐसा भविष्य नहीं दिख रहा था, क्योंकि Waheeda Rehman जो है मुस्लिम थी, Guru Dutt हिंदू थे। Waheeda Rehman के घर वाले इस रिश्ते के खिलाफ थे, तो ऐसे में उन्होंने भी उनसे दूरी बनानी शुरू कर दी थी। और आपको बताएं कि एक वक्त ऐसा आया जब Guru Dutt जो है अपने दोस्त अबरार अलवी से मरने की बात करते थे, उन, उनसे वो दोनों जो है मरने के आसान तरीकों पर बात करते थे। और फिर जब Guru Dutt के बारे में खबर आई कि अचानक उनका निधन हो गया, तब अबरार अलवी के मुंह से यही बात निकली थी कि Guru Dutt ने अपनी जान ले ली। ये बात अभी तक सामने नहीं क्लियर हो पाया कि Guru Dutt ने आत्महत्या की थी या फिर ज़्यादा शराब पीने की वजह से या फिर नींद की गोलियां शराब के साथ लेने की वजह से उनका निधन हो गया था। लेकिन ये भी कहा जाता है कि Guru Dutt ने Waheeda Rehman की खातिर जान दे दी या फिर अपने टूटते परिवार की खातिर उन्होंने जान दे दी, जो भी हो, लेकिन Guru Dutt और Waheeda Rehman की जो अधूरी प्रेम कहानी है इसकी चर्चा जो है सालों से होती आई है। और अब भी लोग जो हैं, Waheeda Rehman खुद इस बारे में बोलती हैं कि Guru Dutt ने अपनी जान क्यों दी, ये अब भी वाकई उनको भी नहीं पता, क्योंकि फिल्मों के फ्लॉप होने का डिप्रेशन तो था नहीं। कागज के फूल उन्होंने एक बहुत कहते हैं कि वो उन्होंने एक बहुत सोच समझ के फिल्म बनाई थी कि ये फिल्म चलेगी, लोग पसंद करेंगे, लेकिन वो फिल्म फ्लॉप हो गई थी। तो कहा जाता है कि उस फिल्म के फ्लॉप होने के बाद से Guru Dutt जो है डिप्रेशन में आ गए थे। लेकिन Waheeda Rehman का ये कहना है कि जब कागज के फूल फ्लॉप हुई थी तो उसके बाद उन्होंने चौदहवीं का चांद नाम की हिट फिल्म बनाई थी, तो ये उनके डिप्रेशन की वजह नहीं हो सकती। लेकिन कहीं ना कहीं टूटता हुआ परिवार और Waheeda Rehman से दूरी की वजह से कहा जाता है कि Guru Dutt ने अपनी जान दे दी थी।